अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज इंग्लैंड की ताज़ा तरीन चार अहम अपडेट लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। इंग्लैंड होम ऑफिस की असाइलम सीकर्स के लिए नई पॉलिसी, अहम न्यूज़। इंग्लैंड लॉकडाउन के ख़ात्मे के लिए बड़ा मुतालबा सामने आ गया। यूरोपीय सरहदों पर इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ, तंजीमें बोल पड़ी। इंग्लैंड ताजिर हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर, अहम खबर। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके की और यूरोप की अहम तरीन अपडेट से बाखबर हो सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम तरीन अपडेट का सिलसिला। तो आज की सबसे पहली खबर को शामिल करते हैं कि इंग्लैंड लॉकडाउन के ख़ात्मे के लिए बड़ा मुतालबा जो सामने आ गया है। इंग्लैंड में लॉकडाउन के ख़ात्मे के लिए हुकूमती अरकान ने भी आवाज़ें बुलंद करना शुरू कर दी। लॉकडाउन के ख़ात्मे के लिए हुक्मरान जमात के अरकान ने भी आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दी। पार्लियामेंट लॉकडाउन की पाबंदियों को ख़त्म कराने के लिए बनने वाले कोविड रेगुलरी ग्रुप ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अप्रैल के आखिर तक नौ तरजीही ग्रुपों को कोविड वैक्सीन लगाने की पेशकश के बाद पाबंदियों के नफाज का जवाज़ ख़त्म हो जाएगा। जबकि फॉरेन सेक्रेटरी ने कहा है कि हुकूमत ने लॉकडाउन के ख़ात्मे की हतमी तारीख नहीं दी थी। इस ज़िम्न में फ़ैसला बहुत मोहतात तरीके से किया जाएगा। रेगुलरी ग्रुप को पार्टी के 63 अरकान की हमायत हासिल है और ग्रुप की तरफ से वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के नाम भेजे जाने वाले ख़त में कहा गया है कि वैक्सीनेशन का प्रोग्राम शानदार तरीके से जारी है, जिसके नतीजे में आइंदा माह के शुरू से लॉकडाउन की पाबंदियों को ख़त्म करना शुरू कर देना चाहिए। इसके बाद आयद रहने वाली पाबंदियों के हवाले से वुज़रा को जवाज़ फराहम करना चाहिए। ये ख़त ऐसे वक्त सामने आया है जब साइंसदान हुकूमत को मशवरा दे रहे हैं कि पाबंदियों को जल्दबाजी में उठाया गया तो मौजूदा लहर की तरह एक और वबा का सामना करना पड़ सकता है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा था कि 22 फरवरी को पाबंदियों में नरमी के हवाले से रोड मैप का ऐलान करेंगे और इन्हें उम्मीद है कि पाबंदियों में नरमी की जाएगी। कोविड रेगुलरी ग्रुप के ख़त में मज़ीद कहा गया है कि 8 मार्च से स्कूल खोलना हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए और ईस्टर तक रेस्टोरेंट को कोविड के हवाले से महफूज बनाकर खोला जाना चाहिए। अप्रैल के आखिर तक नौ तरजीही ग्रुपों को वैक्सीन लगाई जा चुकी होगी, जिसमें 50 बरस से ज़ायद उम्र के अफराद भी शामिल होंगे। इसलिए कोरोना कवानीन के नफाज का जवाज़ ख़त्म हो जाएगा। शामिल करते हैं अगली खबर को जो कि इंग्लैंड होम ऑफिस की असाइलम सीकर्स के हवाले से आई है। न्यूज़ कुछ इस तरह से है कि होम ऑफिस के बारे में कि उनकी जानिब से असाइलम सीकर्स के लिए पॉलिसी को मज़ीद स्ट्रिक्ट कर दिया गया है, ख़ास करके जो असाइलम सीकर्स इंग्लिश चैनल को अबूर करके यूके में आने की कोशिश करता है। जैसा कि अगर कोई यूके में asylum seekers by air enter होता है तो उनका तो डाटा महफूज होता है, उनके फिंगरप्रिंट्स भी उनके पास रिकॉर्ड के तौर पर होते हैं। और मज़ीद इसी तरह जो तारकीन वतन बाई क्रूज़ के ज़रिए आते हैं तो उनका भी डाटा उनके पास यानी कि होम ऑफिस के पास सेव होता है। लेकिन जो तारकीन वतन समुंदर को क्रॉस करके आते हैं तो उसका डाटा हुकूमत के पास नहीं होता है। तो अब इस हवाले से ये अपडेट आई है कि इनकी जानिब से ज़बरदस्ती उनके फिंगरप्रिंट्स लेने के लिए कहा गया है। तो फिर इस वजह से कुछ असाइलम सीकर्स फिंगरप्रिंट्स देने के लिए राज़ी नहीं हुए, लेकिन फिर भी उनसे ज़बरदस्ती के तौर पर फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं और इसी हवाले से ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से तनकीद भी की गई। और अब दोबारा से होम ऑफिस ने कहा है कि हमारे पास ऐसे लोगों का डाटा मौजूद नहीं है जो इंग्लिश चैनल को अबूर करके आए थे और हमने उनको मुख्तलिफ़ कैंप्स वगैरह में रखा और वहाँ से वो लोग गायब हो गए। और अब इसी जानिब से यूके होम ऑफिस ने कहा कि अगर यूके से कोरोना का ख़ात्मा करना है तो ऐसे इमिग्रेंट जिनका डाटा हमारे पास नहीं है उन तक पहुंचना होगा ताकि यूके में इस वबा को ख़त्म किया जा सके। तो अब देखना ये है कि होम ऑफिस की जानिब से क्या नया हुक्म यानी कि लाए अमल लाया जाएगा। तो जो भी इस हवाले से न्यूज़ आएगी वो आप लोगों के साथ लाजमी तौर पर शेयर कर दी जाएगी। शामिल करते हैं अगली खबर को, जो कि यूरोपीय सरहदों पर इमिग्रेंट्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ तंजीमें बोल पड़ी। कुछ इस तरह से है कि इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इमिग्रेंट्स को खुले दिल के साथ अपनाने की शहरियत रखने वाले यूरोपीय ममालिक का रवैया अब तब्दील हो रहा है। इमिग्रेंट के लिए अब दरवाजे बंद होते जा रहे हैं। यूरोपीय सरहदों पर अब इमिग्रेंट्स को वापस धकेलने, तशद्दुद का निशाना बनाने समेत दीगर शिकायत बढ़ती जा रही हैं। तफसीलात के मुताबिक इंसानी हकूक़ के ग्रुप ने यूरोपीय सरहदों पर सिक्योरिटी एहलकारों के महाजरीन से सख्त होते रवैये पर तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें कहा गया है कि पनाह के लिए यूरोपीय सरहदों तक पहुंचने वाले इमिग्रेंट्स पर तशद्दुद, इन्हें ज़बरदस्ती वापस धकेलना एक नया मोड़ है। तंजीम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि सिर्फ गुज़श्ता बरस 2020 में यूरोपीय सरहदों से इमिग्रेंट्स को वापस धकेलने के सैकड़ों वाक़यात रिकॉर्ड किए गए हैं, जिनमें समुद्री और ज़मीनी दोनों सरहदों से महाजरीन को वापस भेज दिया गया। तंजीम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि ज़्यादातर वाक़यात यूनान की समुद्री और ज़मीनी सरहदों पर पेश आ रहे हैं और महाजरीन को वापस तुर्की धकेलने में यूनानी एहलकारों के साथ यूरोपीय पुलिस और इनके ज़ेर कमान जहाज़ भी इसमें मुलव्वस पाए गए हैं। तंजीम ने समुंदर और ज़मीनी सरहदों पर ऐसे 321 वाक़यात का रिकॉर्ड मुरत्तब किया है, जिनमें 9,790 महाजरीन को गुज़श्ता बरस वापस धकेला गया। इनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इन महाजरीन को वापस धकेलने के लिए इन्हें जिस्मानी और ज़हनी तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। इंसानी हकूक़ की तंजीम की तरफ से रिपोर्ट।
शाया करने वालों में शामिल पोल का कहना है कि अब हम एक ऐसे यूरोप में रह रहे हैं जब जहां पनाह के तलब महाजरीन को समुंदर में बेसहारा छोड़ दिया जाता है। इसी तरह ज़मीनी पार करके यूरोपीय हदूद में दाखिल होने वालों को ज़बरदस्ती वापस भेज दिया जाता है, जो आलमी और यूरोपीय कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। इसी के साथ अब अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, जो कि इंग्लैंड ताजर हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। न्यूज़ की तफसीलात कुछ इस तरह से है कि नए अदाद शुमार के मुताबिक लोकल अथॉरिटी ने कोरोना से मुतासर ताजरों की मदद के लिए हुकूमत की जानिब से फराहम किए गए इमदादी फ़ंड में से 1.6 मिलियन पाउंड अभी तक ताजरों को अदा नहीं किए हैं, जिसकी वजह से हज़ारों ताजिर शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं। इसके अलावा ऑर्गेनाइजेशन की तंजीम ने आज़ादी मामलात के कानून के तहत ए आर जी की तकसीम की ज़िम्मेदारी इंग्लैंड की 314 कौंसलों से इमदाद की तकसीम की तफसीलात तलब की है। इसके अलावा ऋषि सुनक ने अक्टूबर में कोरोना से मुतासरा कंपनियों को तीन हज़ार पाउंड माहाना फ़ी कंपनी की शरह से रकम की अदायगी का ऐलान किया था और इस मकसद के लिए एक बिलियन पाउंड देने का वादा किया गया था, जबकि गुज़श्ता माह इस हवाले से मज़ीद 594 मिलियन पाउंड देने का ऐलान किया गया था। ऑर्गेनाइजेशन की दरख्वास्त का चालीस कौंसलों ने जवाब दिया और इनमें से सिर्फ तेरह फ़ीसद ने रकम ताजरों को अदा की है, जबकि कौंसलें अभी तक कम व पेश 1.4 बिलियन पाउंड की रकम दबाए बैठी हैं। हुकूमत के ऐलान के तहत रकम के हकदार अदारों में रिटेल, मेहमान नवाजी और तफरी सेक्टर, हेल्थ सेंटर्स और नुमाइशों से मुतल्लिक कारोबार शामिल है। डाटा से ये ज़ाहिर हुआ है कि बाज़ लोकल अथॉरिटी ने कम रकम फराहम की है। ब्रिस्टल सिटी कौंसिल ने फराहम करदा फ़ंड से nine lakh sixty five thousand pound फराहम किए, जो कि के thirteen point four million pound fund का सिर्फ सेवन फ़ीसद। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स यूके और यूरोप की। उम्मीद करती हूँ कि आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा और आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू, खुदा हाफिज़।